मेरे भाई एयरफोर्स और नेवी का प्रिपरेशन करते हैं, आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि आपके लिए बहुत ही एक अच्छा opportunity है बीएसएफ के तरफ से। और इसमें जो syllabus है वो भी बिल्कुल आप समझ के चलो कि आपका एयरफोर्स और नेवी लेवल का ही है। और जितने भी लड़के आ, का मतलब कि ये मन है कि आपको परमानेंट जॉब चाहिए तो आपके लिए ये one of the best opportunity रहने वाला है। और अगर आप थोड़ा सा भी मेहनत कर लेते हैं तो इसमें आपका श्योर सिलेक्शन हो जाएगा। वैसे तो बीएसएफ में बहुत ही कम पोस्ट पे वैकेंसी आती है, लेकिन इसमें इस बार जो वैकेंसी आया है काफ़ी मतलब कह सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा पोस्ट है और आपका सिलेक्शन होने का चांस बहुत ही ज़्यादा है इस वैकेंसी के अंतर्गत। अगर आपने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है तो आप जितना जल्दी हो सकता है आप इस फॉर्म को फिल कर देंगे। तो इस पोस्ट का क्या नाम है, तो ये जो पोस्ट है आपका BSF head constable radio operator और रेडियो मैकेनिक का पोस्ट पे वैकेंसी आया हुआ है। और इसका जो लास्ट डेट है वो आप समझ के चलो आपका 19 सितंबर है। अगर आप 19 सितंबर से पहले पहले ये फॉर्म फिल कर देते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। और ये हेड कांस्टेबल का दोस्तों पोस्ट है। आप समझ के चलो कि एसएससी जीडी का जो वैकेंसी आता है उससे ये कई गुना अच्छा opportunity है और बहुत ही अच्छा जॉब है। आप समझ के चलो कि अगर जो भी लोग मतलब कि एसएससी जीडी के तहत जो है कांस्टेबल में रिक्रूट होते हैं, उनको कम से कम 10 से 15 साल लग जाता है हेड कांस्टेबल बनने के लिए। और यहाँ से आप सीधा जो है इस इसमें अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आप हेड कांस्टेबल बनेंगे, उसके बाद assistant sub inspector, then sub inspector, फिर आप जो है इंस्पेक्टर बनेंगे। तो इसमें काफ़ी मतलब अच्छा opportunity है। और यहाँ पे आप लोग नंबर ऑफ वैकेंसी भी देख सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी का अगर बात करूँ तो तेरह सौ आपका मतलब कि टोटल जो वैकेंसी है तेरह सौ बारह पोस्ट पे वैकेंसी आया हुआ है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है आपका हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर के लिए और हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक के लिए। आप दोनों के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, बस आपको दोनों के लिए अलग-अलग से फॉर्म फ़ी मतलब कि देना पड़ेगा और अलग से दोनों का फॉर्म आपको भरना पड़ेगा। और इसका जो एग्ज़ाम का डेट है सब कुछ दिया हुआ है। आप समझ के चलो कि अगर आप अच्छे तरह से मेहनत कर लेते हैं तो मई जून तक आपका इसमें फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, ज्वाइनिंग हो जाएगा। बहुत ही अच्छा opportunity है। और यहाँ पे आप लोग देख लो 20 नवंबर को आपका जो है एग्ज़ाम हो जाएगा आरओ और आरएम का।
आरओ का एग्ज़ाम होगा नौ बजे से ग्यारह बजे, उसके बाद आपका जो है दो बजे से चार बजे तक आरएम का एग्ज़ाम होगा। और आपका जो आ, मतलब कि syllabus रहने वाला है वो आ, बिल्कुल एयरफोर्स लेवल ही रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पे आप पीएसटी पीटी डेट भी देख सकते हैं, सोलह जनवरी 2023 दिया हुआ है। पंद्रह फरवरी से आपका मेडिकल हो जाएगा, देन उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट आएगा। और जो भी लोग आरओ के लिए फॉर्म भरेंगे आ, उनका जो है 250 और 50 मार्क्स का जो है डिक्टेशन टेस्ट होगा, जिसमें कि आपको इंग्लिश पढ़ने के लिए दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे रेडियो ऑपरेटर का है, मतलब सिग्नल को आपको पहुँचाना है, तो इसके लिए आपको मतलब कि इसका डिक्टेशन टेस्ट देना होगा। और आरएम के लिए कोई भी आपको अलग से टेस्ट नहीं देना पड़ेगा, सिर्फ आपका एग्ज़ाम होगा। और उसके बाद आपको जो है फेज़ टू देना है। फेज़ टू बोले तो आपको 1600 मीटर का रनिंग करना है, देन उसके बाद लॉन्ग जंप हाई जंप होगा, बाकी और कुछ भी नहीं होगा। और यहाँ पे मैं अगर syllabus का बात करूँ तो यहाँ पे अदर कैटेगरी को यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, तो आप लोग उसके अकॉर्डिंग देख लेना। देन उसके बाद इसका जो है यहाँ पे आप लोग देख लो, आप लोग का हाइट मिनिमम 168 होना चाहिए और फिर मेल के लिए, और फीमेल के लिए 157 होना चाहिए। देन उसके बाद यहाँ पे आप लोग ये सारा कुछ पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग ये सब पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे आप लोग इसका एग्ज़ाम का पैटर्न देख लो। 40 मार्क्स फिजिक्स का आएगा, मतलब कि 40 क्वेश्चन फिजिक्स का होगा, एक क्वेश्चन पे दो मार्क्स होगा, टोटल 200 मार्क्स का एग्जाम होगा। इसमें अलग से जो आपको पढ़ना है वो है सिर्फ केमिस्ट्री। अगर आप केमिस्ट्री को नहीं भी पढ़ते हैं, फिजिक्स मैथ और इंग्लिश जीके कर लेते हैं तो आपका बहुत ही अच्छा नंबर आ जाएगा। और लास्ट टाइम जब ये वैकेंसी आया था तो इसका कटऑफ भी बहुत ही ज़्यादा कम गया था, मतलब बोल सकते हैं कि पचासी नंबर में सिलेक्शन हो गया था। यहाँ पे अगर आप 100 नंबर, 110, 120 टारगेट कर लेते हैं और अगर आपका इतना मार्क्स आ जाता है तो 100% आपका सिलेक्शन हो जाएगा। आपको केमिस्ट्री के लिए थोड़ा अलग से पढ़ना पड़ेगा और फिजिक्स का लेवल वही रहता है एयरफोर्स लेवल, और मैथ भी कुछ जो है स्पेसिफिक चैप्टर से ही दिया जाता है। तो आप लोग भी अगर मेरे साथ साथ प्रिपरेशन करना चाहते हो इस एग्ज़ाम का, तो आप लोग मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं भी इसको अभी टारगेट कर रहा हूँ। एक्चुअली में मैं बैंक का प्रिपरेशन कर रहा था, लेकिन अभी मेरा ग्रेजुएशन नहीं हुआ है, इसीलिए जो है मैं अभी सोचा कि अभी मेरे पास दो महीने टाइम है तो क्यों ना इसको एक बार देख लिया जाए। और साथ ही साथ आपको रनिंग का भी प्रिपरेशन करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस 38% मार्क्स लाना कंपलसरी है और एसटी एससी के लिए 33%। और कुछ खास इसका syllabus भी नहीं है, आप जो है अगर अच्छे तरह से मेहनत करते हैं तो श्योर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कि आप इस फॉर्म को फिल करने वाले हो कि नहीं करने वाले हो। और अगर आपने फॉर्म को फिल कर दिया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना कि मैंने फिल कर दिया है। आप लोग मेरा व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो और आप लोग प्रिपरेशन में लग जाओ। कोई भी डाउट होगा तो I will clear your doubt. तो चलो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू एंड जय हिंद।